हिंदू कॉस्मोलाजिके अकॉर्डिंग इस ब्रह्मान की क्रियेशन को चार युगों में डिवाइड किया गया और अभी के युग को हम कल युग कहते हैं जो इन सारे युगों का सबसे डारकेस्ट फेस है ऐसे समझो कि भगवान कृष्ण का जनम तीसरे युग यानी द्व कि यहाँ पर कोई जगा नहीं होगी और इसी कारण कल्यूग के अंत होने का समय चक्र और दिवरता से घुमने लगेगा वो कहते हैं कि कल्यूग में ताकतवर और दुस्ट लोग उपर रैंक पे होंगे और उनकी दया और मरसी पर जीरे होंगे इमानदार लोग पेरेंट्स अपने बच्चों से इतना ज़्यादा लगाव करने लगेंगे कि वहीं उनके डाउनफॉल का कारण भी बनेगा लोग इतने ज़्यादा आलसी हो चुके होंगे कि बिमारियां अपनी चरम सीमा पर पहुंच जाएंगी धीरे धीरे इंसान की उपजाव जमीन रेकिस्तान मे कनवर्ट हो जाएगी और इस पे कोई भी क्रॉप्स नहीं उगाए जा सकेंगे जो भगवान ने बोला है वो प्रत्यक्ष आप अपनी आँखों से देख पा रहे होंगे अगर डिसगरी करते हो तब तो ठीक है और अगर अगरी करते हो तो इस वीडियो को शेयर करते हो